हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में। और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने चैनल पे जो रीयूज कंटेंट का मेल आपके पास आया है और आपके सपने हो गए हैं चूर चूर, तो उन सबको परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपको रीयूज कंटेंट का प्रॉब्लम आता है, यूट्यूब आपको एक ऑप्शन देता है, एक नहीं बल्कि दो ऑप्शन आपके पास आते हैं कि अगर यूट्यूब से कोई मिस्टेक हुई है और आप ये चाहते हैं और ये कहते हैं कि हमारा जो कंटेंट है वो जेन्युइन है, तो यूट्यूब ये कहता है कि आप एक वीडियो के माध्यम से, जो कि एक से लेकर पाँच मिनट की हो सकती है, उस वीडियो के माध्यम से आप ये बता सकते हैं, ये हमें प्रूफ कर सकते हैं कि आपका जो कंटेंट चैनल पे पड़ा हुआ है वो जेन्युइन है, इसमें कोई भी जो है फेक इन्फॉर्मेशन या फेक वीडियो नहीं है जो किसी और साइट से या सोशल साइट से उठा के हमने यूट्यूब पे डाली है। और इसके लिए आपको बनाना होता है एक Appeal video जो आपकी रीयूज कंटेंट की प्रॉब्लम को दूर करेगा। ये आपको बनाना होता है एक से लेकर चौदह दिन के अंदर अंदर, जिस दिन आपको आपके पास रीयूज कंटेंट का मेल आया हुआ है उसके फोर्टी डेज़ के अंदर अंदर आपको ये वीडियो अपलोड करना होता है। नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो आता है, अगर आप किसी वजह से, किसी भी वजह से अगर आप Appeal video नहीं बना पाए हैं रीयूज कंटेंट को हटाने के लिए, तो आप जो है आपके पास एक और मेल आता है उसी के नीचे कि आप जो है इस इस चैनल को तीस दिन या थर्टी डेज़, वो सॉरी हाँ थर्टी डेज़ या फिर नाइन्टी डेज़ के अंदर आप अपने चैनल को दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उसकी कुछ शर्तें होती हैं। उसकी शर्तें ये होती हैं कि जितना भी आपके पास कंटेंट पड़ा हुआ है चैनल के अंदर, आपको उसको रिव्यू करना होता है। रिव्यू करने के बाद में आपको ये देखना है कि मेरे चैनल पर कोई ऐसी क्लिप, ऐसी फ़ोटो या ऐसी video, short video, long video, कुछ ऐसा तो नहीं है कि मैंने किसी और साइट से उठा के डाल दिया हो या किसी और का कंटेंट मेरे चैनल पर पड़ा हो या ऐसी कोई चीज़ जो इलीगल है जिस पे बैन लगा हुआ है मैंने वो डाल दिया हो, या कोई वीडियो ऐसी हो जिस पे क्या जो है यू जिसको यूट्यूब अलाउड नहीं करता। सिंपल भाषा में हम बोल सकते हैं कि जिसको यूट्यूब अलाउड नहीं करता, ऐसी कोई वीडियो हमारे चैनल पर तो नहीं है। अगर है तो आप उसको मोनेटाइज री अप्लाई करने से पहले पहले उसको आप डिलीट कर दें और डिलीट करने के बाद बहत्तर घंटे का वेट करें। बहत्तर घंटे के बाद जब आपका वॉच टाइम जो चार हज़ार घंटे और एक हज़ार सब्सक्राइबर होते हैं, जब आप डिलीट करते हैं वीडियो तो उसका वॉच टाइम, ध्यान से सुनना, उसका वॉच टाइम उसमें से घट जाता है। तो आप जब तक अप्लाई ना करें जब तक आपका वॉच टाइम वहाँ से ना घटे, और अगर चार हज़ार घंटे से एक भी घंटा कम होता है तो आप अप्लाई ना करें, पहले पूरे चार हज़ार घंटे कंप्लीट करें, उसके बाद ही आप जो है अप्लाई करेंगे। लेकिन वीडियो को रिव्यू कर लें पूरा चैनल चेक करने के बाद, क्योंकि आपके एक साल की मेहनत होती है, इसमें आप थोड़ी सी भी लापरवाही करते हैं तो आपका चैनल फिर नब्बे दिन के लिए कंटेंट में पहुंच जाएगा। तो बेहतर ये है कि नब्बे दिन वेट ना करके आप दो दिन चाहें दो दिन लगे, चार दिन लगे, लेकिन पूरा चैनल रिव्यू करने के बाद ही आपको रीअप्लाई करना है। और रीअप्लाई करने के बाद अगर आपने कुछ मिस्टेक नहीं की है, कुछ गलतियां नहीं छोड़ी हैं, तो आपका चैनल बहत्तर घंटे के बाद मोनेटाइज हो जाएगा। ऐसा हो चुका है मेरे चैनल पे भी, पिछला वाला जो चैनल था उस पर भी आ चुका था, लेकिन अब मेरा चैनल बहुत ठीक है और मैं कोई भी मिस्टेक अब नहीं करता। मैं सारा कंटेंट अपना जेन्युइन।